पंद्रा जून दो पहर दो बजे गलवान घाटी हिमालाई की उचाईएंगों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखें वहां और भी है परवतों पर उस दिन फॉजी कमांडो अकेले नहीं थे दुश्मन सैनिकों ने गित्पे पत्थरों की आज लेकर फॉजी यूनिट पर धवा भोल दिया कबिन बेस काफ स्कॉट थी का भारतिये शेत्र गुसपाटियों से सामना हुआ रिपेट स्कॉट थी का दुश्मनों के सामना हुआ लेटनेंट सिंकी पिट्रूल थी टीम को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे भूस खलन से गिरे पत्थर और चट्टा और अंधेरा चा गया छे घंटे बाद जब लेटनेंट सिंकी आख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी पिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारती असेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी भाहिचारे और भारत के लिए फौजी बहादुरी बहादुरी नहीं होगी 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 ह अज़ा, आपच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्र उनाई परह उला बुग सोगनाईеж करफः इसा इस। भी एपत। झाल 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो